Hello everyone, welcome to online study point. Polity में आज का हमारा टॉपिक है आपातकालीन प्रावधान। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम्स की दृष्टि से भी और जनरल नॉलेज के लिए भी। पॉलिटिक्स जो होती है हमारे देश की, उसे समझने के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा आपातकाल का पर्यायवाची है, यानी कि और किन किन नामों से आपातकाल को जाना जाता है। तो इसका आंसर होगा सभी, राष्ट्रपति शासन, राज्य आपात या फिर संवैधानिक आपात, ये सभी होते हैं आपातकाल के पर्यायवाची। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के आपातकालीन अधिकार किस देश के संविधान से प्रेरित हैं? तो इसका आंसर होगा जर्मनी। जर्मनी के संविधान से हमारे देश में आपातकालीन प्रावधान लिए गए हैं और ये शक्तियाँ, आपातकालीन शक्तियाँ किसके पास है? राष्ट्रपति के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के कौन से भाग में आपातकालीन प्रावधान किए गए हैं? तो ये भाग है भाग 18। आप इसको इस तरह से भी लिखा हुआ पाएंगे कई जगह। तो यह है भाग 18 जिसमें आपातकालीन प्रावधानों की बात की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के कौन से अनुच्छेद में आपातकालीन प्रावधान उल्लिखित हैं? अनुच्छेद कौन से हैं? भाग तो हमने देखा भाग 18 है, ठीक है। अनुच्छेद हैं 352 से लेकर 360। ये दोनों ही चीज़ें याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। भाग 18 और अनुच्छेद 352 से लेकर 360। अगला प्रश्न है, भारत में कितने प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाओं पर विचार किया जा सकता है? यानी कि कितने प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाएं लगाई जाती हैं भारत में संविधान के अनुसार? तो संविधान में तीन प्रकार की आपातकालीन व्यवस्थाओं की बात की गई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इनमें से किस परिस्थिति में आपातकाल लागू नहीं हो सकता है? कौन-कौन सी स्थितियां दी गई हैं? युद्ध या युद्ध की संभावना, आंतरिक अशांति से उत्पन्न संकट, आर्थिक संकट या फिर तत्कालीन केंद्रीय सरकार का गिर जाना। तो देखिए, अगर आप थोड़ा सा अवेयर हैं पॉलिटिक्स को लेकर या फिर थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे तो आंसर इसका खुद ही निकल आएगा। ये तीनों स्थितियां ऐसी हैं जहां पर आपातकाल लागू हो सकता है इन परिस्थितियों में, लेकिन ये जो फोर्थ है, तत्कालीन केंद्रीय सरकार का गिर जाना, ऐसा हुआ है पहले भी कि केंद्रीय सरकार गिरी है, तो उनके गिरने से ऐसा तो नहीं होता ना कि आपातकाल लागू हो जाता है। आपातकाल लागू होता है सिर्फ जब ऐसी स्थितियाँ हों जिन्हें कंट्रोल ना किया जा सके। अगर युद्ध होता है, आंतरिक अशांति होती है, उससे कोई संकट उत्पन्न होता है और बड़े लेवल पर, ये नहीं कि किसी एक क्षेत्र में आंतरिक अशांति है और आपातकाल लागू हो गया, ठीक है, जब वो बहुत ज़्यादा कंट्रोल से बाहर हो जाए उस समय लागू किया जाता है, और या फिर आर्थिक संकट की स्थिति हो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा फोर्थ, तत्कालीन केंद्रीय सरकार का गिर जाना। इस परिस्थिति में आपातकाल लागू नहीं हो सकता है। राष्ट्रपति द्वारा आपातकाल की घोषणा पर संसद के दोनों सदनों द्वारा कितने बहुमत से स्वीकृति आवश्यक है?
अब देखिए, आपातकाल लागू लागू हो रहा है, इमरजेंसी लागू की जा रही है, तो उसके लिए वन थर्ड या साधारण बहुमत की ज़रूरत नहीं होगी, टू थर्ड मेजॉरिटी चाहिए, ठीक है। विशेष बहुमत से पारित होना चाहिए संसद में ऐसा बिल या फिर आपातकाल की जो भी घोषणा होने वाली है वो जो पेश किया गया संसद में, उसे टू थर्ड मेजॉरिटी या फिर विशेष बहुमत से पारित करना आवश्यक है, तभी आपातकाल को स्वीकृति मिलती है। तो याद रखिएगा, आपातकाल की घोषणा करनी हो या फिर उसको जारी रखना हो आगे, ये जि, जितने भी इस तरह के प्रस्ताव होंगे उन्हें संसद के दोनों सदनों द्वारा विशेष बहुमत से पारित होना ज़रूरी है। विशेष बहुमत यानी कि two third majority. Two third majority से क्या मतलब है कि उस सदन के कुल सदस्यों का बहुमत होना चाहिए और जितने भी सदस्य उपस्थित हों और मतदान करने वाले हों उनका दो तिहाई बहुमत, ठीक है। इन टोटल बात करें तो सभी सदस्यों का, कुल सदस्यों का बहुमत हो और जितने सदस्य उपस्थित हैं, क्योंकि हमेशा नहीं होता ना क्लास, अगर कोई क्लास चल रही है तो हमेशा एक आधा बच्चा हमेशा उसमें एबसेंट रहता ही है, सभी उसमें उपस्थित नहीं रहते हैं। तो उसी तरह से जितने भी सदस्य उपस्थित हैं और मतदान करने वाले हैं उनका दो तिहाई बहुमत। एक चीज़ और यहाँ पर बता दूँ कि ये जो प्रावधान किया गया है ये स्टार्टिंग से नहीं था संविधान में, ठीक है। ये जो टू थर्ड मेजॉरिटी का ये स्टार्टिंग से नहीं था, पहले साधारण बहुमत से भी इसको पास किया जाता था, लेकिन संशोधन किया गया बाद में। कब किया गया? 1978 में। और कौन सा संशोधन था? चवालीसवां संशोधन। तो इसमें ये डिसाइड किया गया कि इस तरह का प्रस्ताव साधारण बहुमत से पास नहीं होना चाहिए, बल्कि टू थर्ड मेजॉरिटी की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपातकाल के समय कौन से मूल अधिकार स्वतः निलंबित हो जाते हैं? अब देखिए, आपातकाल जब भी लगाया जाता है, राष्ट्रीय आपातकाल, तो उसकी कुछ कंडीशन होती है कि लगाया गया। एक तो हमने कंडीशंस देखी उसके पीछे कि सशस्त्र विद्रोह हो, आंतरिक अशांति हो, युद्ध की स्थिति बनी हो या फिर आर्थिक संकट हो, इन स्थितियों में लगाया जाता है। और लगाए जाने के बाद क्या होता है कि हमारा देश जो संघीय व्यवस्था को फॉलो करता है, शक्तियों के बंटवारे को यहाँ पर माना जाता है, महत्व दिया जाता है, वो एक एक तरह से केंद्रीकृत व्यवस्था में चेंज हो जाता है, एकात्मक व्यवस्था में चेंज हो जाता है। यानी कि सारी शक्तियाँ जो हैं केंद्र सरकार में निहित हो जाती हैं, राष्ट्रपति में निहित हो जाती हैं। इसी तरह से मूल अधिकारों पर भी राष्ट्रीय आपातकाल का प्रभाव पड़ता है। वैसे हमें कहा जाता है कि मौलिक अधिकार मौलिक हैं, उन्हें हमें हमसे कोई छीन नहीं सकता, लेकिन एक्सेप्शन है इसमें राष्ट्रीय आपातकाल, इमरजेंसी, जो नेशनल इमरजेंसी है ये एक्सेप्शन है। इमरजेंसी में हमारे मूल अधिकार प्रभावित होते हैं और हमारे कौन से मूल अधिकार हैं इनमें से जो अपने आप निलंबित हो जाते हैं, अपने आप कैंसिल हो जाते हैं, इनकी कोई मान्यता नहीं रहती। यह है अनुच्छेद 19। अनुच्छेद 19 के अंतर्गत छः अधिकार हैं जो संविधान के द्वारा हमें दिए गए हैं। तो जब भी राष्ट्रीय आपातकाल लगता है तो ये जो छः अधिकार हैं ये अपने आप ही निलंबित हो जाते हैं। इन्हें निलंबित करने के लिए कुछ कानून की ज़रूरत नहीं पड़ती है, संसद द्वारा इसे इस प्रस्ताव को पास नहीं करना पड़ता कि हम ये निलंबित कर रहे हैं, अपने आप ही निलंबित हो जाते हैं। अभी आपके लिए क्वेश्चन है कि अनुच्छेद 19 के अंतर्गत ये छः मूल अधिकार कौन-कौन से हैं, ये कमेंट बॉक्स में बताइए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद अनुच्छेद 19 द्वारा दिए गए मूल अधिकारों से के निलंबन से संबंधित है? हमने देखा अनुच्छेद 19 जो है अपने आप ही निलंबित हो जाता है, तो कौन सा अनुच्छेद है जो निलंबित करने की बात करता है? तो यह अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन। ठीक है, दो अनुच्छेदों को याद रखिएगा, तीन सौ अट्ठावन और तीन सौ उनसठ। ये दोनों में क्या है, अनुच्छेद तीन सौ अट्ठावन ये 19 के बारे में बात करता है कि अनुच्छेद जो 19 है उसके छः अधिकार हैं वो अपने आप ही निलंबित हो जाएंगे। और अनुच्छेद तीन सौ उनसठ जो है ये अनुच्छेद 19 के अलावा बाकी अधिकारों के निलंबन से संबंधित है। ठीक है, और ये एक चीज़ और याद रखिएगा यहाँ पर, नहीं मत याद रखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन में वही है। क्या है, राष्ट्रीय आपातकाल की दशा में कौन से मूल अधिकार स्वतः निरस्त नहीं होते हैं? यानी कि कौन से अधिकार हैं, हमने देखा था 19 जो है स्वतः निरस्त हो जाता है, लेकिन अनुच्छेद 20 और 21 बी और सी जो हैं ये स्वतः निरस्त नहीं होते, स्वतः निरस्त नहीं होते और इन्हें संसद कर भी नहीं सकती है, ना राष्ट्रपति ना संसद खुद से भी नहीं होते, ना वो लोग कर सकते हैं इसको निरस्त। यानी कि हमारे जो अनुच्छेद 20 और 21 हैं इन्हें कैंसिल नहीं किया जा सकता किसी भी स्थिति में। ये दोनों अधिकार कौन-कौन से हैं? 20 कहता है अपराध के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण ये प्रदान करता है, और 21 है ये दैहिक स्वतंत्रता है ना, प्राण और दैहिक स्वतंत्रता की बात करता है, मतलब कि जीने का अधिकार। ठीक है, तो 20 और 21 जो हैं इन्हें निलंबित नहीं किया जा सकता। आर्टिकल तीन सौ अट्ठावन ये 19 के निलंबन की बात करता है, तीन सौ उनसठ ये 19 के अलावा बाकी अधिकारों के निलंबन की बात करता है, लेकिन 20 और 21 को छोड़कर। ठीक है, एक चीज़ और, जो तीन सौ अट्ठावन है ये पूरा अधिकार ही निलंबित हो जाता है। जो उन्नीस के अंतर्गत छः अधिकार हमें दिए गए हैं ये सारे के सारे अधिकार ही निलंबित हो जाते हैं। लेकिन जो तीन सौ उनसठ है इसके अंतर्गत जितने भी अधिकार अधिकारों को संसद के द्वारा निलंबित किया जाता है, पहली बात ये खुद से निलंबित नहीं होते, दूसरा संसद इन्हें निलंबित करती है। निलंबित करने का मतलब क्या है इन्हें कि ये अधिकार अप्रभावी नहीं होते हैं, ये अधिकार प्रभावी रहते हैं, लेकिन अंतर कहाँ है, उन्नीस जो है आर्टिकल वो पूरा अधिकार ही अप्रभावी हो जाता है। तीन सौ उनसठ के अंतर्गत जो भी अधिकारों को निलंबित किया जाता है वो अप्रभावी नहीं होते हैं, बल्कि अगर उनका हनन होता है तो हम उनके लिए कोर्ट में नहीं जा सकते, यानी कि इन सभी अधिकारों के लिए हम आर्टिकल बत्तीस का यूज़ नहीं कर सकते हैं। आई होप कि डिफरेंस समझ में आया होगा। याद रखिएगा बीस और इक्कीस अधिकार जो हैं आर्टिकल बीस और इक्कीस में उन्हें निलंबित नहीं किया जा सकता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस संविधान संशोधन के आधार पर राष्ट्रपति को भारत के किसी विशेष भाग पर राष्ट्रीय आपातकाल लगाने का अधिकार मिल गया था? यह है आर्टिकल बयालीस। आर्टिकल बयालीस को मैंने बताया था कि इसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है। ठीक है, क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसमें बहुत सारे चेंजेस किए गए थे, जैसे कि फॉर एग्जांपल प्रस्तावना में तीन नए शब्दों को जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन में। कौन से नए शब्दों को जोड़ा गया वो आप लोग बताइए। ये संशोधन कब हुआ था? 1976 में। ठीक है, और 1976 इमरजेंसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वर्ष है। क्यों है? क्योंकि इस वर्ष राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी लगाई गई थी, जो भारत के इतिहास में सबसे ज़्यादा विवादास्पद मानी जाती है। इसकी आलोचना आज तक की जाती है।
और 1976 में जो बयालीसवां संविधान संशोधन लाया गया था, उसी में राष्ट्रपति को ये शक्ति दी गई थी कि राष्ट्रपति चाहे तो जो आपातकाल की घोषणा है वो पूरे देश में कर सकता है या फिर इसके किसी एक भाग पर भी लागू हो सकती है। ऐसा नहीं है कि पूरे देश में ही हो राष्ट्रीय आपातकाल, किसी एक भाग में भी लागू हो सकती है। एक चीज़ यहाँ याद रखिएगा, हम राष्ट्रीय आपात की बात कर रहे हैं, नेशनल इमरजेंसी की बात कर रहे हैं। कौन सा आर्टिकल के अंतर्गत ये आती है? तीन सौ बावन, ठीक है। और जो आर्टिकल तीन सौ बावन है इसके अंतर्गत नेशनल इमरजेंसी की घोषणा तीन आधारों पर ही की जा सकती है। तीन आधार कौन से हैं? युद्ध, बाह्य आक्रमण या फिर सशस्त्र विद्रोह, ठीक है। सशस्त्र विद्रोह, देश के अंदर जब सशस्त्र विद्रोह हो रहा है, खून खराबा हो रहा है, तो उस समय पर, ठीक है। और ये जो वर्ड है सशस्त्र विद्रोह, पहले ये वर्ड नहीं था, आंतरिक गड़बड़ी थी इसके स्थान पर, ठीक है। लेकिन क्योंकि आंतरिक गड़बड़ी को कोई ठीक से इंटरप्रेट नहीं कर पाया और उसी वजह से देश में जो उन्नीस सौ पचहत्तर में जो आपातकाल लगा था उसी वजह से लगा, लगाया गया था और उसकी बहुत आलोचना हुई थी, इसीलिए आंतरिक गड़बड़ी शब्द को चेंज कर दिया गया और उसे सशस्त्र विद्रोह बना दिया गया, ठीक है। और कब किया गया ये? तो ये किया गया था चवा-, चवालीसवें संविधान संशोधन में 1978 में। चवालीसवां संविधान संशोधन एक्चुअली लाया ही इसीलिए गया था कि बयालीसवें संविधान संशोधन में जो भी गलतियां हुई थी या जो भी गलत चीज़ें मनमानी करने के लिए जो चीज़ें ऐड कर दी गई थी उन्हें हटाया गया था चवालीसवें संविधान संशोधन में, और इसी में ही आंतरिक गड़बड़ी शब्द को हटाकर सशस्त्र विद्रोह कर दिया गया था ताकि आगे भविष्य में कोई भी गलत इस्तेमाल ना कर सके emergency provisins का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति राज्य में आपातकाल की घोषणा कर सकता है? तो ये है आर्टिकल 356। इसके अंतर्गत राष्ट्र, राष्ट्रपति राज्य में आपातकाल की घोषणा कर सकता है, ठीक है। अभी तक हमने जो बात की वो नेशनल इमरजेंसी राष्ट्रीय आपातकाल की, ये अब राज्यों में आपातकाल की बात कर रहा है और इसके लिए आर्टिकल 356 जो कि कहता है कि जब भी राष्ट्रपति को ऐसा लगे कि कोई भी राज्य संविधान के प्रावधानों के अनुसार नहीं चल रहा है, अपना काम नहीं कर रहा है, तो उस समय राष्ट्रपति उस राज्य में आपातकाल की घोषणा कर सकता है, और यह अनुच्छेद 356 के अंतर्गत। और इससे पहले वाला जो अनुच्छेद है 355, ये भी याद रखिएगा, इसमें ये कहा गया है कि क्योंकि केंद्र सरकार को सुप्रीम माना गया है, ठीक है, राज्य सरकारों से ऊपर है वो, तो केंद्र सरकार का ये कर्तव्य है कि वो ये ध्यान रखे कि सभी राज्य अपना काम संविधान के अनुरूप करें, ठीक है, असंवैधानिक काम कुछ भी ना करें। ये 355 में कहा है। और 356 में इसके तुरंत बाद ये कहा गया है कि अगर ऐसा लगता है राष्ट्रपति को कोई भी राज्य संविधान के अनुसार काम नहीं कर रहा है तो वहाँ पर वो राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। आर्टिकल तीन सौ बावन के अंतर्गत जो राष्ट्रपति शासन, राष्ट्रपति शासन नहीं बोलेंगे, आपातकाल, जो तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल लगाया जाता है इसे राष्ट्रीय आपातकाल कहते हैं। वहीं तीन सौ छप्पन के अनुसार जो लगाया जाता है उसे राष्ट्रपति शासन के नाम से जानते हैं।
ठीक है, तो जब भी ये दो वर्ड्स आएँ अलग अलग तो इनको समझ लीजिएगा। राष्ट्रप-, राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी यानी कि तीन सौ बावन की बात हो रही है, बाह्य आक्रमण, युद्ध या फिर सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में लगाया गया है। और अगर राज्य विफल हो जाता है संविधान के अनुसार काम करने में तो तीन सौ छप्पन लगाया जाता है, जिसे राष्ट्रपति शासन कहते हैं। और या फिर राज्य आपात भी इसको बोल देते हैं। ठीक है, राज्य आपातकाल या फिर संवैधानिक आपातकाल भी कई बार बोलते हैं, क्योंकि संविधान के विफल होने पर लगाया गया इसलिए संवैधानिक आपातकाल। अब यहाँ एक चीज़ और, अनुच्छेद तीन सौ पै-, तीन सौ पैंसठ, हम्म, थ्री सिक्सटी फाइव यहाँ पर दिया हुआ है, तीन सौ छप्पन है, ये तो संविधान के अनुसार काम नहीं कर रहा है राज्य तो लगाया जाएगा। तीन सौ पैंसठ के अनुसार भी राष्ट्रपति शासन ही लगाया जाता है। इसमें क्या कहा गया है कि अगर कोई भी राज्य, केंद्र ने कुछ निर्देश दिए हैं राज्य को कि इस हिसाब से आप काम करो और राज्य उसका पालन नहीं कर रहा है, तो उस समय तीन सौ पैंसठ के अंतर्गत भी राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। तो अगर आपसे कभी पूछा जाए कि राष्ट्रपति राज्य में आपातकाल की घोषणा किस अनुच्छेद के अंतर्गत कर सकता है, अगर ऑप्शंस में ये दोनों दिए गए हैं तो आप तीन सौ छप्पन लगाएंगे, ठीक है। और अगर दोनों में से सिर्फ तीन सौ पैंसठ दिया गया है तो तीन सौ पैंसठ भी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी राज्य में सामान्यतः किसके परामर्श से राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? ठीक है, राज्य की बात की जा रही है, राज्य आपातकाल की या संवैधानिक आपातकाल जो होता है उसकी बात कर रहे हैं, जिसे राष्ट्रपति शासन भी कहते हैं। तो राष्ट्रपति शासन अगर किसी राज्य में लगाना है तो किसके परामर्श से लगाया जाता है? ये है राज्यपाल। ठीक है, राज्यों में आ, सुप्रीम स्थिति किसके पास होती है? राज्यों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? राज्यपाल। तो राज्यपाल जब परामर्श करते हैं राष्ट्रपति से कि अभी राज्य में ऐसी स्थिति है कि राज्य राज्य सरकार काम ठीक से नहीं कर सकती है, तो उस समय पर राष्ट्रपति राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। अगला प्रश्न है, जब किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन होता है तो राज्य का कार्यभार किसके हाथ में होता है? अभी देखिए इसका नाम ही है राष्ट्रपति शासन, यानी कि राष्ट्रपति के हाथों में ही कार्यभार होता होगा। लेकिन अब अगर ऐसा होता है कि एक साथ कई सारे राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाए तो राष्ट्रपति सबका शासन तो नहीं संभाल सकते, सबका कार्यभार कैसे संभालेंगे अकेले? तो इसलिए आमतौर पर क्या होता है कि राज्यपाल को कार्यभार संभालने के लिए जिम्मेदारी दे दी जाती है, ठीक है। और राज्य का जो मुख्यमंत्री होता है और मंत्रिपरिषद होती है और यहाँ तक कि राज्य विधानसभा जो होती है उसे ही राष्ट्रपति या तो निलंबित कर देते हैं या फिर विघटित भी कर सकते हैं, और सारा कार्यभार सौंप दिया जाता है राज्यपाल को। इसके साथ ही अगर ऐसा है कि उस समय पर राज्य विधायिका विघटित की गई है जब बजट पेश करना है या फिर कोई भी विधेयक लाना है, तो ये काम कौन करेगा? ये काम तो राज्यपाल का नहीं होता है, ठीक है। तो ये काम कौन करती है? संसद, ठीक है। और मेनली सारा कार्यभार किसके हाथों में होता है? राज्यपाल के हाथ में। अभी जैसे एग्जांपल लेते हैं, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में क्या हुआ था कि एक साथ नौ राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया गया था।
अब ये क्यों किया गया था? क्योंकि पॉलिटिक्स के लिए यूज़ कर रहे थे, ठीक है, सरकारें पॉलिटिक्स के लिए यूज़ करने लगी थी इन प्रोविजंस को कि केंद्र सरकार जिस पार्टी की है उस पार्टी की सरकार किसी राज्य में नहीं बन पाई है तो उस सरकार को गिरा दो, वहाँ राष्ट्रपति शासन लागू कर दो, फिर कुछ टाइम बाद वहाँ चुनाव हो जाएंगे और वो पार्टी जीत जाएगी, ऐसा कुछ करके होता रहता था। तो अब नौ नौ राज्यों में राष्ट्रपति एक साथ तो शासन नहीं कर सकते, तो क्या करते हैं, राज्यपाल को वो कार्यभार सौंप देते हैं और जो भी विधायी कार्य होते हैं वो संसद के हाथों में चला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति वित्तीय आपात की घोषणा कर सकता है? तो ये है अनुच्छेद 360, ठीक है, थ्री थ्री सिक्सटी। अभी हमने तीन तरह के आपातकाल देखे थे ना, स्टार्टिंग में क्वेश्चन देखा था कि तीन तरह का आपातकाल हमारे यहाँ लगाया जा सकता है। कौन कौन से, तीनों को रिवाइज कर लेते हैं। तीन सौ बावन ये होता है नेशनल इमरजेंसी, राष्ट्रीय आपातकाल, और ये कब लगाया जाता है? युद्ध की स्थिति में, बाह्य आक्रमण की स्थिति में, और या फिर सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में। इन तीन स्थितियों में ये आपातकाल लगाया जाता है। फिर दूसरा है अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, ये होता है राज्य आपातकाल या फिर राष्ट्रपति शासन इसको बोलते हैं। ये कब लगाया जाता है? ये भी दो स्थितियों में लगाया जाता है। एक, जब राज्य संविधान के अनुसार काम करने में विफल हो, और दूसरा तीन सौ पैंसठ के अंतर्गत लगाया जाता है, ठीक है। दूसरा राष्ट्रपति शासन तीन सौ पैंसठ के अंतर्गत, ये कब लगाया जाता है? जब राज्य केंद्र के निर्देशों के अनुसार काम नहीं कर रहा हो, ठीक है, तो उस समय भी ये आ, राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है राज्यों में, ठीक है। ये है नेशनल इमरजेंसी, ये होता है राज्यों में। फिर होता है तीन सौ साठ, जो कि वित्तीय आपातकाल की स्थिति है। अगर देश में आर्थिक संकट हो, ठीक है, बहुत बड़ा आर्थिक संकट आया हो देश के ऊपर, तो फिर तीन सौ साठ के अंतर्गत वित्तीय आपातकाल लगाया जा सकता है। आपातकाल लगाते कौन है? तो राष्ट्रपति ही लगाते हैं, ठीक है। और जैसा कि हम जानते हैं राष्ट्रपति अपनी मर्जी से कुछ नहीं करते, तो पूरा हाथ इसमें संसद का होता है। जैसे हमने देखा भी था कि अगर आपातकाल लगाना है तो प्रस्ताव संसद में टू थर्ड मेजॉरिटी से पास करना होता है, लेकिन क्योंकि देश के प्रमुख हैं राष्ट्रपति, तो उन्हीं के नाम से ही आपातकाल लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में कौन सा आपातकाल लगाया जाएगा? तो बिल्कुल अभी मैंने बताया तीन सौ बावन जो है ये युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में लगाया जाता है और इसे राष्ट्रीय आपातकाल नेशनल इमरजेंसी के नाम से इसको जानते हैं, ठीक है। राष्ट्रपति शासन वो तीन सौ छप्पन या तीन सौ पैंसठ के अंतर्गत आता है और तीन सौ साठ ये वित्तीय आपातकाल के बारे में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करने के लिए सशस्त्र विद्रोह शब्द का शब्द को संविधान में कब जोड़ा गया था? तो ये भी मैं बता चुकी हूँ, पहले सशस्त्र विद्रोह नहीं था, पहले आंतरिक गड़बड़ी थी, ठीक है, और इसे चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा इसमें सुधार किया गया और इसे चेंज करके सशस्त्र विद्रोह किया गया। ये संशोधन हुआ कब था? नाइनटीन सेवेंटी एट में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों द्वारा आपातकाल की घोषणा जारी होने के कितने समय के अंदर इसका अनुमोदन संसद द्वारा अवश्य दिया जाना चाहिए?
यानी कि संसद में प्रस्ताव पास हुआ कि आपातकाल लगाया जाना चाहिए, तो कितने टाइम के अंदर संसद को उसकी स्वीकृति देनी होगी? तो एक महीने के अंदर, क्योंकि आपातकाल लगाया जा रहा है मतलब कि कोई इमरजेंसी की सिचुएशन आ गई है ऐसी, ठीक है, तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं दिया जा सकता ना कि आप छः महीने एक साल लीजिए और आराम से सोच कर बताइए। तो एक महीने के अंदर संसद को अपना डिसीजन लेना होगा कि आपातकाल लगाना है या नहीं लगाना। तो ये समय सीमा याद रखिएगा, एक महीना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि संसद के दोनों सदनों द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा का अनुमोदन हो गया हो तो यह कितने समय तक प्रभावी रहेगा? सबसे पहले हमने देखा था कि एक महीना, एक मंथ संसद को मिलता है कि उसके अंदर ही संसद को बताना है कि आपातकाल लागू करना है या नहीं, मतलब प्रस्ताव जो आया एक महीने के अंदर अंदर उसको पास करना है। अब लागू हो गया है अगर, तो अधिक से अधिक कितने समय तक वो प्रभावी रह सकता है? तो ये जो आपातकाल लागू होता है ये घोषणा छः महीने तक प्रभावी रहती है, ठीक है। आपातकाल लगाया जाता है तो छः महीने तक वो प्रभावी रहता है और छः महीने की जब अवधि ख़त्म हो जाएगी तो इसको फिर से आगे छः महीने के लिए बढ़ाया जा सकता है। और यहाँ बात की जा रही है राष्ट्रीय आपातकाल की, तो राष्ट्रीय आपातकाल में ना छः छः महीने करके अनंत काल तक के लिए, ठीक है, कोई लिमिट नहीं है, कभी तक के भी लिए इसे बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। राष्ट्रीय आपातकाल में ये याद रखिएगा, राष्ट्रीय आपातकाल में छः छः महीने करके कितने भी टाइम के लिए बढ़ाया जा सकता है। लेकिन राष्ट्रपति शासन 356 और 365 जब ये वाले लगाए जाते हैं तो इस समय क्या होता है कि अवधि तीन साल की है, ठीक है, तीन साल तक के लिए ही बढ़ाया जा सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। राज्यों में जो आपातकाल लगाया जाता है छः छः महीने करके सिर्फ तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है। अगर राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया है तो अनंत काल तक उसे छः छः महीने करके बढ़ाया जा सकता है। और वहीं अगर बात करें वित्तीय आपात की, ठीक है, फाइनेंशियल इमरजेंसी जो लगाई जाती है उसमें कोई समय सीमा नहीं है, और जिस दिन से लागू किया गया, जैसे यहाँ पर छः महीने की छः महीने तक लागू होगा, लेकिन वित्तीय आपातकाल में कोई भी समय सीमा नहीं है, जिस दिन से लागू किया गया जब तक वो ख़त्म नहीं किया जाता तब तक लगा रहेगा, उसे आगे बढ़ाते रहने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और एक, एक और चीज़ यहीं पर बता दूं, जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में देखा था कि एक महीने के अंदर संसद को परमिशन देनी होगी, तो ये एक महीना चाहे राष्ट्रीय आपातकाल हो, नेशनल इमरजेंसी हो या फिर राष्ट्रपति शासन हो, इन दोनों में समय सीमा एक महीना ही है। लेकिन वित्तीय आपातकाल में ये दो महीने होती है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, वित्तीय आपातकाल में दो महीना है, जबकि राष्ट्रीय आपातकाल या फिर राष्ट्रपति शासन, इन दोनों में एक महीना। वित्तीय आपातकाल में जब जिस दिन से लागू हुआ उस दिन से जारी रहेगा, वो बार बार बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। राष्ट्रीय आपातकाल और राष्ट्रपति शासन, इनमें छः छः महीने का ही समय होता है, मतलब छः महीने तक ही लागू रहेगा। उसके बाद आपातकाल अपने आप समाप्त हो जाएगा अगर उसको फिर से रिन्यू नहीं किया गया। और रिन्यू कर सकते हैं राष्ट्र राष्ट्रीय आपातकाल में कभी तक भी रिन्यू कर सकते हैं छः छः महीने बाद, लेकिन राष्ट्रपति शासन है तो सिर्फ तीन साल तक की समय सीमा होती है। ये चीज़ें याद रखिएगा। फिर चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यदि लोकसभा के एक बटा दस सदस्य इस आशय का प्रस्ताव रखें कि संकट काल समाप्त हो जाना चाहिए तो कितने दिनों के अंदर इस प्रस्ताव पर विचार के लिए सदन की बैठक बुलाने की व्यवस्था की जाएगी? तो ये पूछा गया अगर ये ख़त्म करना हो आपातकाल तो इतने सदस्य, कुल सदस्यों में से एक बटा दस सदस्य इस तरह का प्रस्ताव पर विचार करने के लिए प्रस्ताव को रखें। और जब जिस दिन प्रस्ताव रखा जाता है उस दिन के चौदह दिनों के अंदर अंदर इस प्रस्ताव पर बैठक के लिए, इस प्रस्ताव पर बातचीत करने के लिए बैठक बुलानी ज़रूरी है। ठीक है, तो इसकी समय सीमा है चौदह दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आपातकाल के समय लोकसभा का कार्यकाल इसके सामान्य कार्यकाल से संसद द्वारा विधि बनाकर कितने समय के लिए बढ़ाया जा सकता है? तो जब भी राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो तो लोकसभा का कार्यकाल उसमें बढ़ाया जा सकता है, क्योंकि आपातकाल के समय चुनाव नहीं हो सकता। ठीक है, तो लोकसभा का कार्यकाल बढ़ाया जा सकता है और एक बार में एक साल के लिए कार्यकाल बढ़ाया जा सकता है। जैसे सामान्य कार्यकाल पाँच वर्ष है, तो अगर इस समय आपातकाल लागू है तो पाँच वर्ष से एक साल बढ़ा दिया जाएगा और ये कार्यकाल कितना हो जाएगा, छः वर्ष। एग्जाम्पल भी इसका देखने को मिलता है, जब 1975 में आपातकाल लागू किया गया था तो लोकसभा का कार्यकाल एक एक साल करके दो साल बढ़ाया गया था। ठीक है, तो इस तरह से एक बार में एक साल के लिए बढ़ाया जा सकता है, लेकिन जिस दिन आपातकाल ख़त्म किया जाएगा उसके छः महीने तक ही ये रहेगा। ठीक है, जो टर्म आगे बढ़ाया गया है सिर्फ आपातकाल ख़त्म होने के छः महीने तक ही रहेगा, उसके बाद फिर वो लोकसभा भंग हो जाएगी और वापस चुनाव करवाने पड़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी तक भारत में कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल लागू किया गया है? तो अभी तक कुल तीन बार लागू किया गया है। सारे क्वेश्चन बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लास्ट में जो हमने अभी अभी हाल ही में जो तीन चार क्वेश्चन किए हैं ये तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ अक्सर कन्फ्यूजन हो जाते हैं, एक महीना, दो महीना, छः महीने, एक साल। ठीक है, ये जो टाइम पीरियड है इनको याद रखिएगा। बात की जा रही है राष्ट्रीय आपातकाल की, तो ये डिफरेंस समझिएगा। राष्ट्रीय आपातकाल तीन बार लगाया गया है, किन आधारों पर लगाया जाता है रिवाइज कीजिए, युद्ध, बाह्य आक्रमण या फिर सशस्त्र विद्रोह। ठीक है, तो राष्ट्रीय आपातकाल की बात की जा रही है यहाँ तीन बार अब तक लगाया गया है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाह्य आक्रमण के आधार पर अब तक राष्ट्रपति ने कितनी बार राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा की है? तीन आधार मैंने बिल्कुल अभी रिवाइज करवाए, तो ये इसमें से एक कारण है बाह्य आक्रमण के आधार पर, तो इस आधार पर दो बार हमारे देश में राष्ट्रीय आपातकाल या फिर नेशनल इमरजेंसी लागू की गई है। कब कब की गई है? तो पहली थी 1962 में। 62 में कौन सी घटना घटित हुई थी? बाह्य आक्रमण की बात की जा रही है ना, तो बाह्य आक्रमण किसकी तरफ से? चीन की तरफ से। जब अरुणाचल प्रदेश की शायद बॉर्डर पर चीन ने आक्रमण किया था तो उस समय लगाई गई थी इमरजेंसी, और ये लागू रही थी 1968 तक। इतने टाइम तक क्यों लागू रही थी, बासठ से अड़सठ? ये इसलिए क्योंकि इस बीच एक और युद्ध हुआ था 1965 में पाकिस्तान के साथ। ठीक है, तो जो इमरजेंसी बासठ में लगाई गई थी उसी को पैंसठ में भी जारी रखा गया, कोई नए आपातकाल की घोषणा नहीं की गई थी। ठीक है, तो इस तरह से पहली थी उन्नीस सौ बासठ में जो उन्नीस सौ अड़सठ तक चली। दूसरी इमरजेंसी कब लगाई गई थी? ये थी 1971 में, और ये बात की जा रही है बाह्य आक्रमण की, घटनाक्रम कौन सा था? ये वाला, ये भी पाकिस्तान के साथ युद्ध था और इसके परिणाम स्वरूप ही बांग्लादेश जो है आज़ाद देश के रूप में उभर कर सामने आया था। तो 1971 और 1962 इन दोनों में लगाई गई थी, राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था बाह्य आक्रमण के आधार पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीसरी बार राष्ट्रीय आपात आपातकाल की उद्घोषणा राष्ट्रपति ने किस आधार पर की? दो बार हमने देखा बाह्य आक्रमण के आधार पर की गई थी 1962 में और 1971 में, याद रखिएगा वर्ष को, ठीक है, ईयर्स को याद रखिएगा। तीसरी बार जो की गई थी राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा, ये किस आधार पर थी? तो ये आंतरिक अशांति के कारण थी, ठीक है। और कब थी? 1975 में। सबसे ज़्यादा क्रिटिसिज्म इसका होता है 1975 में हुई थी, आंतरिक अशांति के आधार पर हुई थी। और इस इमरजेंसी के बाद ही 1978 में जो चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ, उसमें आंतरिक अशांति को हटाकर सशस्त्र विद्रोह शब्द को ऐड कर दिया गया ताकि फिर से इसका दुरुपयोग ना हो सके। तो तीसरी बार आंतरिक अशांति के आधार पर 1975 में कब तक रहा? 77 तक, 1977 तक। और जो 71 वाला लगाया गया था ना, उसको भी ख़त्म नहीं किया गया था और 75 में दूसरा लगा दिया गया। तो 75 वाले को और 71 वाले को, इन दोनों को ही 77 में एक साथ ख़त्म किया गया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस देश में पहली बार आपातकाल की घोषणा किस वर्ष की गई? पहली बार आपातकाल की घोषणा देश में कब की गई? मैंने अभी सबके ईयर्स बताए। 1962 में पहली बार देश में आपातकाल की घोषणा की गई थी। क्यों की गई थी? चीन के साथ युद्ध हुआ था उस टाइम, तो बाह्य आक्रमण के आधार पर इसकी घोषणा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वित्तीय आपातकाल अभी तक कितनी बार लगाया गया है? तो वित्तीय आपातकाल की बात करें तो अभी तक कभी भी नहीं लगाया गया है, एक बार भी वित्तीय आपातकाल की घोषणा नहीं हुई है। नाइनटीन नाइन्टीज़ के दौर में ऐसा समय आया था जब ऐसा लगा था कि वित्तीय आपातकाल अब लग सकता है देश में, लेकिन उस समय क्या हुआ था, 1991 के रिफॉर्म आ गए थे, ठीक है, तो आपातकाल नहीं लग पाया था। तो अभी तक एक भी बार वित्तीय आपातकाल नहीं लगाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम बार किस राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ? राष्ट्रपति शासन राज्यों में लागू होता है, सबसे पहले किस राज्य में? पंजाब में, ठीक है। हमने देखा पहली बार पंजाब में लागू हुआ था और कब लागू किया गया था? तो ये 20 जून 1951 को। डेट भले ही याद मत रखिए लेकिन ईयर याद रखिएगा, 1951 में पहली बार पंजाब में राष्ट्रपति शासन लागू किया गया था। 50 में संविधान अपने हमने अपनाया और उसके एक साल बाद ही हमने उसमें जो चीज़ें दी गई थी उनका यूज़ करना या कहीं दुरुपयोग करना भी शुरू कर दिया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन किस परिस्थिति में अधिकतम कितनी अवधि तक लागू किया जा सकता है? तो ये मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ, अधिकतम तीन वर्ष तक, छः छः महीने बढ़ा, छः छः महीने में बढ़ाकर उसको अधिकतम तीन वर्ष तक राष्ट्रपति शासन को बढ़ाया जा सकता है, ठीक है, तीन साल तक लागू किया जा सकता है, लेकिन हर छः महीने में उसको रिन्यू करना पड़ेगा। और हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, अब तक किस राज्य में सर्वाधिक लंबी अवधि तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा? तो इसमें कोई डाउट ही नहीं होना चाहिए किसी को, ये है जम्मू कश्मीर। सबसे ज़्यादा बार और सबसे लंबे समय तक जम्मू कश्मीर में अब तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा है। और आई थिंक अभी भी है, अभी भी पूरी तरह से जम्मू कश्मीर जो अब यूटी भी बन गया है, लेकिन पूरी तरह से उसको ओपन नहीं किया गया है। चलिए फिर इसी के साथ आज की वीडियो को ख़त्म करते हैं। Thank you so much for watching the video. जय हिंद।